All right, check it out guys, स्वागत है आपका स्टोन टेक में। दोस्तों आज हम बात करेंगे टेक्नो की तरफ से इंडिया में लॉन्च होने वाले एक और नए लेटेस्ट 5G smartphone के बारे में, जो कि Tecno camon 19 neo। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Tecno camon 19 neo की एक एक डिटेल के बारे में। ये mobile इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और सबसे इंपॉर्टेंट क्या आपको ये mobile लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें 6.8 इंचेस के एक बड़ी आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 395 ppi होगी। अगर बात करें इस mobile के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस mobile में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में एक डिसेंट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी, जिससे कि आपको इन हैंड फील एक्सपीरियंस काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू के बारे में। इस mobile में एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट MediaTek Helio G85 होगा, जिससे कि आपको काफी कम हीटिंग इशू इस mobile में देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस mobile के जीपीयू की, तो इस mobile में Mali G52 MC2 GPU आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको गेमिंग ग्राफिक्स में कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile का प्लेटफॉर्म डिसेंट ही होगा। अब बात करते हैं इस mobile के मेन कैमरे की, जिसमें 48 और 2 मेगापिक्सल का एक डुअल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस mobile में HDR का फीचर भी होगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस mobile से 1080p में अच्छी क्वालिटी की फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस mobile में 32 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में एक अच्छी क्वालिटी का कैमरा सेटअप आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस mobile के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कार्ड स्लॉट की, तो इस mobile में माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 128 GB होगी। अगर बात करें इस mobile के रैम की, तो ये mobile बस आपको 6 GB में ही देखने को मिलेगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस mobile में एक डिसेंट लाउड स्पीकर आपको देखने को मिल जाएगा और 3.5 mm जैक भी इस mobile में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस mobile में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस mobile के बैटरी के बारे में, जिसमें 5000 mAh की एक बड़ी LiPo बैटरी आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस mobile में 18 वॉट की फास्ट चार्जिंग भी होगी। अगर बात करें इस mobile के कुछ कॉमन फीचर्स की, तो इस mobile में 2.0 टाइप सी USB port आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर इस mobile में नहीं होगा। अगर बात करें NFC की, तो इस mobile में NFC का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस mobile के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस mobile के कलर की, तो ये mobile आपको आइस मिरर, ब्लैक और ग्रीन कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस mobile का प्राइस 15,590 होगा। अगर बात करें इस mobile के रिलीज डेट की, तो ये mobile 26 अक्टूबर को रिलीज हो जाएगा।
ओवरऑल देखा जाए तो इस mobile में आपको डिसेंट ही फीचर देखने को मिलेंगे। अगर इस mobile को कंपेयर करें Tecno camon 19 से तो दोनों ही mobile में आपको सिमिलर फीचर देखने को मिल जाएंगे और दोनों का प्राइस भी सिमिलर होगा, बस इन दोनों के कैमरा क्वालिटी में थोड़ा डिफरेंस होगा। अब सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के रेटिंग की, तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile की स्टोन रेटिंग होगी 8 आउट ऑफ 10। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा फीचर आपको कौन सा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।